मा तो मा होती हैं हैलो मा मैं राजु बोल रहा हूँ कैसी हो मा मैं ठीक हूँ बेटे ये बताओ तुम और बहुत दोनों कैसे हूँ हम दोनों ठीक है मा आपके बहुत यादाती है अच्छा सुनो मा मैं अगले महीने इंडिया आ रहा हूँ तुम्हें लेने क्या हा मा अब हम सब साथ ही रहेंगे नितु कर रही थी मा जी को अमेरिका ले आओ वहाँ अकेली बहुत परशान हो रही होंगे हलो सुन रही हो मा हाँ हाँ बेटे बुढी आँखों से खुशी की अशुधारा बह निकली बेटे और बहु का प्यार नशनश में दोड़ने लगा जीवन के सतर साल गुजर चुकी सावित्री ने जल्दी से अपने पल्लू से आँशु पोचे और बेटे से बात करने लगी पूरे दो साल बाद बेटा घर आ रहा था बुड़ी सावित्री ने मुहले भड में दोड़ दोड़ कर ये खवर सब को शुना दी सभी खुश थे कि चलो बुढ़ापा चैन से बेटे और बहु के साथ गुजर जाएगा राजु अकेला आया था उसने कहा कि मां हमें जल्दे ही वापिस जाना इसलिए जो भी रुप्या पैसा किसी से लेना हो लेकर रख लो और तब तक मैं किसी प्रॉप्टी डीलर से मकान की बात करता हूं मकान मा ने पूचा हाँ मा अब ये मकान बेचना पड़ेगा वरना कौन इसकी देख बाल करेगा हम सब तो अब अमेरिका में ही रहेंगे बुड़ी आँखों में मकान के कोने कोने को ऐसे निहारा जैसे किसी या बहुत बच्चे को सहला रही हो आनन फानन और ओने पोने दाम में राजू ने मकान बेच जा सवित्री देवी ने वो जरूरी समान समेटा जिस से उनको बहुत ज़्यादा लगाओ था राजू टेक्सी मंगवा चुका थे एरपोट पहुंचकर राजू ने का मा तुम यहां बैटों में अंदर जा कर समान की जा चोड़ वार्डिंग और वीजा का काम निप्टा लेता हूं ठीक है बेटे सविती देवी वहीं पास की बेंच पर बैठ गई काफी समय बीच लेकिन अभी तक बाहर नहीं आया शायद अंदर बहुत भीर होगी सोचकर बुधी आखे फीर से टक्टकी लगाए देखने लगी अंधेरा हो चुका था एरपोर्ट के बाहर गहां गामी कम हो चुकी थी मा जी किस से मिलना है एक क्रमचाड़ी ने ब्रिधा से पुछा मेरा बेटा अंदर गया था टिकिट लेने वो मुझे अमेरिका लेकर जा रहा है शावित्री देवी ने घवरा कर कहा लेकिन अंदर तो कोई पैसंजर नहीं है अमेरिका जाने वाली फ्लाइट तो दो पहर में ही चली गई क्या नाम था आपके बेटे का क्रमचारी ने श्वाल किया राजू सावित्री के चहरे पे जिन्ता की लेकिरी उभर आई क्रमचारी अंदर गया और कुछ देर बाद बाहर आकर बोला मा जी आपका बेटा राजू तो अमेरिका जाने वाली फ्लाइट से कपका जा चुका है क्या ब्रीधा की आँखों से आंस्चों का सैला फूट परा बुटी मा का रोम रोम का पुटा किसी त्रवापिस घर पहुंचे जो अब इक चुका था रात में घर के बाहर चबुत्रे पर ही सो गई सुबह हुई तो द्यालू मकान मालिक ने एक कमड़ा रहने को दे दिया पती की पैंसन से घर का क्राया और खाने काम चलने लगा समय गुजरने लगा एक दिन मकान मालिक ने ब्रेधा से पूछा माजी क्यों नहीं आप अपने किसी रिष्तेदार के यहाँ चली जाया अब आपकी उम्र भी बहुत हो गई है केली कब तक रपाएंगी हाँ चली तो जाओं लेकिन कल को मेरा बेटा आया तो यहाँ फिर कौन उसा ख्याल रखेगा आँख से आशू आने लगे दुस्तो पड़े अनाथ